Hello guys, welcome back to my YouTube channel APNI PHARMACY। आज हम जानने वाले हैं moov painkiller spray के बारे में and volini pain relief spray के बारे में। इन दोनों के डिफरेंसेस क्या है, इनमें बेस्ट कौन सा pain relief spray है,
इसके इंग्रेडिएंट क्या है, इनको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या ये आपके स्वेलिंग को दूर करेगा, क्या ये आपके मसल पेन को कम करेगा, क्या ये आपके लेग पेन को कम करेगा, सो किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें इस वीडियो को।
Moov pain killer spray, Moov pain killer spray को रिकेट बैंकर्स फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है वन सिक्सटी नाइन रुपीज़ की एमआरपी आती है। थर्टी फाइव ग्राम्स का स्प्रे आता है।
इसके अंदर जो कंटेंट है विंटर ग्रीन ऑयल आएगा जो आपके स्वेलिंग को कम करने का काम करता है। मिंट एक्सट्रैक्ट आएगा जो आपके मसल पेन को रिलीफ देने का काम करता है। टर्पेंटाइन ऑयल आएगा जो आपके पेन रिलीफ में काम करता है। एंड यूकेलिप्टस ऑयल आएगा जो आपके जॉइंट को रिलीफ देने का काम करता है।
सेकेंड हमारा जो स्प्रे है वो है volini pain relief spray. Volini pain relief spray को सन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है वन फोर्टी नाइन रुपीज़ की एमआरपी आती है।
फोर्टी इसके अंदर जो कंटेंट है डाइक्लोफिनाक आएगा, मिथिल सैलिसिलिक आएगा, मेंथॉल आएगा एंड लिजर्ड ऑयल आएगा।
थर्टी ग्राम्स का स्प्रे आता है।
इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है डाइक्लोफिनाक जो आपके, आपके स्वेलिंग को, आपके जॉइंट पेन्स को कम करने के लिए करता है डाइक्लोफिनाक।
अब जानते हैं इनके यूजर्स क्या है, सो किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोनों पेन रिलीफ स्प्रे को अगर आपको
एंकल पेन हो रहा हो, अगर आपको बैक पेन हो रहा हो, अगर आपको फुट पेन हो रखा हो, नी पेन हो रखा हो, अगर आपको मसल पेन हो रखा हो, जॉइंट्स पेन हो रखा हो, नेक पेन हो रखा हो, अगर आपको स्वेलिंग आ रही हो, आपको किसी भी तरह का पेन हो रहा हो, उसमें जो है बेस्ट काम
काम करता है moov and volini spray.
जानते हैं इसके साइड इफेक्ट क्या है। इसके उतने साइड इफेक्ट देखे नहीं गए हैं। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको इसके लगाने से आपको रैशेस हो सकती है, स्किन में इरिटेशन हो सकता है, आपको इन्फ्लामेशन हो सकती है, आपको रेडनेस आ सकते हैं।
Moov and volini spray में जो बेस्ट है वो है वोलिनी स्प्रे माना गया है, क्योंकि जो वोलिनी है वो एक केमिकल बेस्ड स्प्रे है, तो ये आपके बॉडी में जल्द से जल्द अब्जॉर्ब होने के लिए मदद करता है, जिसकी वजह से आपका जो पेन है, सूजन है, वो जल्द से जल्द ख़त्म हो जाएगी। एंड साथ ही वोलिनी स्प्रे को ब-, बच्चों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अबव फाइव इयर्स के बच्चों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मूव एंड volini spray को सात दिन से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। अगर आपको इसको लगाने के बाद भी आपका पेन जो है वो ख़त्म नहीं होता है तो आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। ये वीडियो जो है इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए है। अगर आप कोई भी क्रीम लेते हो तो एक बार बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much for watching.